डाउट्रेंट पे कीजिए अपने सारे गवर्मेंट एक्जामसी त्यारी, सीखे नियू टिप्सें ट्रिक्स और सफाय करे अपने सारे मैच्च डाउट्स का, डाउट्रेंट कीजिए डाउट्रेंट आप भी या फिर वाट्साप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार्सो चा हुआ है 5.71 गुणे 5.71 गुणे 5.71 माइनस 2.79 गुणे 2.79 बटे 5.71 गुणे 5.71 गुणे 2.79 गुणे 2.79 का सरली करित मान क्या है तो देखिए इस तरीके के प्रश्ट कभी भी आपको दिये हों तो आप सबसे पहले ये देखेंगे कि प्रश्ट किस तरह की सर्वसमीका पर अ अधारित है क्योंकि आपको मैंने जो सर्व समिकाएं पढ़ा रखे थे कुछ सूत्र पढ़ा रखे थे जैसे की a cube plus b cube ठीक है a cube minus b cube क्या होता है a plus b का whole square क्या होता है ठीक है इस तरीके की सर्व समिकाएं करके हमें use करके हमें इस प्रश्न को बहुत आसानी से कर सकते हैं तो देखे यहाँ पे अगर मैं देखता तो मुझे दिख रहा है प्रश्न में कि a बराबर अगर मैं 5 दसमलो 7 एक लिख लूँ ठीक है तो देखे यहाँ पे अगर यह लिखता तो यह मैं क्या लिख सकता हूँ इसको 5 दसमलो 7 एक का cube minus 2 दसमलो 7 नो का cube बटे 5 दसमलो 7 एक का वर्ग plus 5 दसमलो 7 एक कुणे 2 दसमलो 7 नो plus b square यह मैं लिख सकता था प्रश्न को तो देखे यहाँ पे अगर मैं आपसे यह कहता हूँ कि मुझे a cube minus b cube बराबर क्या होता है a minus b गुणे a square plus ab plus b square यह मुझे पता है ठीक है तो इस प्रश्न को मैं बहुत ही आजानी से कर लूँगा देखे यह क्या हो जाएगा मेरा a cube minus b cube बटे a square plus ab plus b square है तो इसको मैं लिख लेता हूँ a minus b गुडे a square plus a b plus b square ठीक है बटे हर में कितना दे हुगा है a square plus a b plus b square तो a square plus a b plus b square ठीक है देखे वही values हैं बस मैंने a और b नाम दे दिया है ताकि आप प्रश्ण को आसानी से solve कर पाएं तो देखे अंस और हर में क्योंकि समान संख्याएं होंगी ठीक है a square plus a b plus b square हर में भी a square plus a b plus b square तो ये values कट जाएंगी तो answer इसका क्या आजाएगा बताइए a minus b यानि कि a मेरा कितना है 5.71 और b मेरा कितना है 2.79 है तो 5.71 में 2.79 मैंने घटा दिया तो ये value आगई मेरी 2.92 मेरा answer हो गया ठीक है तो देखिए option number D यहाँ पर सही उत्तर होगा Thank you